हेलो नमस्कार आदाब सास्रीकाल वेलकम टू यूर ओन चैनल टेकवानी आज हम बात करने वाले हैं उन लैप्टॉप्स के बारे में जो कि 30,000 से 35,000 रुपे की रेंज के अंदर मिलते हैं और ये हैं वो फार्ड लैप्टॉप्स भाई ये फार्ड लैप्टॉप्स क्या होते पार्ड लैप्टॉप्स वो होते हैं दोस्तों जिसके अंदर आपको 30,000 की रेंज के अंदर आपको ग्राफिक कार्ड भी मिले हैं डेडिकेटिट कम से कम 2GB का ग्राफिक कार्ड देखने हो मिले सिक्क्योरिटी के अगर बात करो तो फिंगरप्रिंट स्कैनर मिले का 8GB की RAM मिले, Windows 10 का सपोर्ट आपको देखने को मिले साथ में Optane Memory भी आपको देखने हो ले जिसे Performance आपकी जबरदस तरीके से बूस्ट हो जाए Full HD स्क्रीन देखने हो मिले तो ये होते हैं ना Fard Laptops तो इसी तरीके कमाल Laptops में लेके आया हूँ इस वीडियो के अंदर मेरा नाम है संदीब और चानल का नाम तो आप जानते ही हैं टेक वानी फटा फट सब्सक्राइब कर दिजे इसी तरीके के लेटस टेकनोलोजी वीडियो देखने के लिए बिना वक्त गवाई वीडियो को फटा फट हम स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले अगर लापटाप की बात करते हैं तो वो है आईडिया पैड 330 अब देखो 330 जो है वो एक सीरीज होती है लापटाप के मॉडल्स के नाम बड़े लंबे लंबे और अलग अलग होते हैं तो ऐसे मैं उनका लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप डिटेल में जाके जो क्लिक करके पूरा सर्च कर लीजेगा और देख लीजेगा कौन-कौन सी कॉन्फिग्रेशन है और कंपेर भी कर लीजेगा फिलाल तो मैं अभी इसकी कॉन्फिग्रेशन के आरें बात कर लेता हूँ इसकंदर आपको इंटल का कोर i3-7 जेनरेशन का प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि 2.3 GHz की फिक्वेंसी पर चलता है इसकंदर आपको 4 GB की DDR4 RAM देखने को मिलती है सालती 16 GB की Optane RAM देखने को मिलती है आप Optane RAM क्या होती है मैं थोड़ा सा क्विक्ली आपको बताते था हूँ दोस्तों पहले क्या होता था? SSD Hard Drive आपको देखने को मिलती थी जैसे 20 GB की SSD Hard Drive हो गई साथ में आपको 128 GB की अलग से या फिर 512, 25 GB की या 20 GB की अलग से Hard Drive देखने को मिल जाती थी आप Optane Memory क्या करते है कि जैसे आप इसको मैं मुबाइल से compare करता हूँ मानली अपने के मुबाइल के अंदर 50 अप है न बट नॉमरली जो है आप 10 अप जो है वो जादा यूज़ करते हैं उसको अपने अंदर store कर लेती है तो ऐसे में जब भी आप उस software को होलते है तो instantly click करते ही खुल जाता है जादा time उसके अंदर नहीं लगता है और बहुत जल्दी से उसकी processing हो जाती है तो 16 GB की obtained RAM का होना वो काफी अच्छी आपको storage मतली काफी अच्छी performance आपको दे देगा और 4 GB की RAM तो ही तो definitely आपकी performance जब वो काफी जबरदस्त आने वाली है अब अलग से storage की बात करें तो 1 TB की storage और आपको इसकंदा देखने को मिलती है साथ ही 2 GB का AMD का graphic card आपको dedicated इस laptop में देखने को मिल जाएगा जो की AMD Radeon 530 है Windows 10 का आपको home edition मिलने वाला है with lifetime agility और 15.6 inch का आपको HD display देखने को मिलने वाला है दोस्तों अगर weight की बात करों तो इसकंदा आपको 2.2 kg का weight मिलने वाला है और battery backup की बात करों तो लगबग 6 गंटे का battery backup आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों warranty की अगर बात करता हूं तो इसकंदा आपको 1 year की international warranty देखने को मिल जाती है बाकि सब लगबग सभी port जो है USB port 3.2 का support मिलता है card reader का support मिलता है Wi-Fi, LAN, Bluetooth, webcam सभी आपको देखने को मिल जाते है एक drawback जो है तो मैं आपको बता जता हूं कि सब्सक्राइब को DVD read write का support नहीं मिलता है तो उसको थोड़ा सा देख लिजेगा बाकि laptop जो है एकदम कमाल धमाल है और 35,000 रुपीज के अंदर आपको मिल जाएगा नॉर्मल इसका price जो 38, 39,000 के आसपास रहता है लिएन current में 35,000 रुपीज का चल रहा है link में नीचे description में दिदुआ क्लिक करके आप उसको buy कर सकते हैं और हम move on करते हैं अपने next laptop की तरफ दोस्तो दूसरे अगर laptop की बात करूँ तो वो है HP के 15 सीरीज का laptop अब HP के laptop काफी दमदार होते हैं और काफी reliable भी होते हैं बात ही है कि इस अंदर आपको 2GB का Nvidia का MX 1110 का आपको DDR5 वाला graphic card देखने को मिल जाता है साथ ही आपको 15.6 inch की full HD anti-glare screen देखने हो मिलते हैं तो काफी देर भी आप काम करोगे इसके उपर आग गेम खेलोगे तो आँखों पे कोई खास असर नहीं पड़ने वाला है 1TB की आपको hard drive space मिलने वाला है और पिछले laptop जो कमी थी वो इस अंदर नहीं है DVD, read और write दोनों का support आपको देखने हो मिलने वाला है साथ ही HDMI, USB port, audio port वगरा सारे इस अंदर मिलने ही वाले हैं दोस्तो weight के अगर बात करो तो इस अंदर आपको 2.1 kg का weight देखने को मिल जागा और company ऐसा बोलते हैं कि 6-7 गंटे का battery backup देखने को मिलने वाला है लेकिन आप यह मान के चलिए अगर company 6-7 गंटे बोल रही है तो definitely it's a very good deal आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं और हम move on करते हैं अपने next laptop की तरफ दोस्तो अगले अगर laptop की बात करों तो वो है Asus brand का laptop और Asus के laptop वैसे भी gaming में काफी अच्छे माने जाते हैं और यह X507 series का laptop जिसके अंदर आपको Intel का core IT processor देखने को मिलता है इसके अंदर आपको 4GB की RAM देखने को मिलेगी लेकिन आप उसके बढ़ा सकते हैं 8GB की RAM भी उसके अंदर आपको कर चकते हैं 1TB की इसके अंदर आपको hard drive देखने को मिलती है दोस्तों यह laptop जो है काफी lightweight है 1.6 kg का सिरफ यह laptop है तो काफी easy to go है अगर आप अच्छी performance चाहते हैं और अगर professional भी अगर आप हैं तो definitely इसको carry करके घूम सकते हैं यह जादा weight इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है क्योंकि professional की मैंने बात करें तो security की भी अगर बात करते हैं तो इसके अंदर आपको fingerprint scanner देखने को मिल जाता है और वो भी काफी अच्छी quality का fingerprint scanner है जो कि अगर थोड़ा wet हो मतले उंगली बगारा गीली हो तब भी वो काम करता है 360 degree angle पे भी काम करता है तो काफी safe and secure ये laptop है काफी lightweight ये laptop है और साथ में dedicated आपको graphic card का support देखने हो मिल रहा है तो definitely एक overall package आपको देखने हो मिलता है जिन्वेन Windows 10 के साथ दोस्तों ये laptop आपको 30,204 रुपे का देखने हो मिल जाता है तो ऐसे में 30,000 रुपे की range के अंदर रासूस का laptop मिलना Windows 10 genuine edition मिलना 2GB का dedicated graphic card मिलना fingerprint scanner का support होना है कि नहीं ये fard laptop मतलब कि 30,000 की range के अंदर आपको almost सारी features मिल रही है तो definitely एक काफी अच्छा बाय है link में नीचे description में देदेता हूँ और हम move on करते हैं अपने next laptop की तरफ दोस्तो अगले अगर laptop की बात करूँ तो वो भी Lenovo IdeaPad का 330 series का laptop है और क्या कमाल का laptop है इस laptop के अंदर आपको Intel का core i3 7 generation का processor जो है वो देखने को मिल जाता है जो की 2.3 gigaerts की frequency पर चलता है 8 GB की इसके अंदर आपको RAM देखने को मिलती है 8 GB की 8 GB की RAM आपको इसके अंदर देखने हो मिलती है जिसको आप 16 GB तब भी बढ़ा सकते है 1 TB की इसके अंदर आपको hard drive देखने हो मिलती है ये dose based system है तो इसके आप कोई भी Windows अपने डाल सकते है जो भी आपको पसंद हो 8 या 10 जो भी आपके use के हिसाब से है तो brand ने इसको बिल्कुल फ्रीट चोड़ रखा है कि आप जो भी operating system अपनी मर्जी का डाल सकते है दोस्तो 8 GB RAM और 1 TB की hard drive तो इसके अंदर मिली रही है बाखी configuration के अगर बात करो तो इसके अंदर आपको experience देखने हो मिल जाएगा headphone jack भी इसके अंदर आपको देखने हो मिल जाता है बाकी लगबग सभी port जो है LAN, Wi-Fi, Bluetooth, card reader या webcam आपको देखने हो मिलने वाला है DVD read-write का support इसके अंदर नहीं है price जो है वो 34,990 रुपे का है Lenovo brand जो है वो काफी दमदार brand है दोस्तो 8GB की RAM का support अना मदले काफी smooth performance इस laptop के आपको मिलने वाली है और 34,990 का price है इसका link में मैं इसे description में दे रहा हूँ ये थे दोस्तो वो laptop जो 30,000 रुपे से लेके 35,000 रुपे की range के अंदर आपको मिल सकते है कोई भी laptop जो आपकी ज़रूरत को पूरा करते हैं आप उसको purchase कर सकते हैं एक में tip आपको देना चाहूँगा अगर आप कोई भी laptop purchase करते हैं ये कर रहे या कोई दूसरा laptop यागर आप purchase करते हैं जाके seller की जो है reviews और rating ज़रूर देखिया क्योंकि ऐसा होता है Amazon जो platform है या flip card जो platform है platform खराब नहीं होते हैं problem कई बार जो seller होते हैं वो create कर देते हैं कई बार गटिया seller जो है आज आता है platform के उपर और वो repack करकर करके खराब material भेजना और इस type की हरकते वो करता है हाला कि Amazon flip card जैसे जो platform है तो काफी ऐसी कोशिच करते हैं कि इस तरीकी के लोग ना आए बट किसी की face पर लिखा नहीं हो है कि वो बंदा कैसा है तो वो आ जाते हैं और इसका नुकसान जो है वो user को हो जाता है जो उसको मंगाता है उस laptop को या किसी और device को तो ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि laptop तो आप ले बट laptop के reviews के साथ साथ जो seller है उसका review ज़रूर देखें और अच्छे कुछ seller होते हैं उनसे आप product खरीदेंगे आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी ऐसे seller की में list आपको अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको बता दूमा जिनसे आप buy कर सकते हैं otherwise reviews तो दिये ही होते हैं तो 4 star या उससे उपर star rating जिसकी है उसी से आप product buy कीजिएगा जिसकी rating कम है उससे product लेने से बचिएगा ये था मेरा वो tip जिससे आपको फायता हो सकता है कोई भी online समान खरीदने से पहले उमीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर like नहीं किया तो like जरूर कीजिएगा like करें बगएर मज़ेगा और चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजए इसी तरीके की वीडियो चैनल पर मैं लेके आता रहता हूँ मिलता हूँ आपसे जल्दी next वीडियो के अंदर अपसे जल्दी next